पुष्पांजलि अर्पित की जा रही है सम्मानीय मंच के द्वारा, हमारे सभी अतिथियों के द्वारा जनजातीय नायकों में के स्वागत में, सम्मान में। और आज वो वेला है, आज वो अवसर है जब हम भी पुण्य स्मरण करें अपने उन सभी जननायकों का। मंच पर हार्दिक अभिनंदन करिए, जोरदार तालियों से स्वागत करिए प्रदेश के मुख्यमंत्री जी, केंद्रीय गृह मंत्री जी अमित शाह जी। आज बहुत ही अद्भुत दृश्य है, ऐतिहासिक पल है ये जब आज हम अपने अतिथियों को इस मंच पर देख पा रहे हैं और केंद्रीय गृह मंत्री माननीय अमित शाह जी इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में इस कार्यक्रम में सम्मिलित हुए हैं। हम आपको बता दें कि गौरवशाली गढ़मंडला का गोंडवाना साम्राज्य आज भी संस्कारधानी गोंडवाना शासकों की वीरता और उनके द्वारा किए गए कार्यों से समृद्ध है। ठीक ऐसे ही दो वीर इस वंश के रहे हैं जिनकी वीरता के गीत आज यानी 18 सितंबर को एक बार फिर से गाए जा रहे हैं। तोप के सामने किसी को जिंदा बांधकर उसके चीथड़े उड़ा देना अंग्रेजों के लिए नई बात नहीं थी, लेकिन मौत के सामने भी अपनी कविताओं के जरिए लोगों में क्रांति की भावना भरना संभव था। ये इन दो जनना, जनजाति नायकों के लिए संभव था। आज हम राजा रघुनाथ शाह, shankar shah balidan diwas मना रहे हैं। कार्यक्रम की शुरुआत में स्वागत भाषण के लिए सर्वप्रथम मैं आग्रह करती हूँ प्रदेश जबलपुर के माननीय सांसद श्री राकेश सिंह जी से स्वागत भाषण प्रस्तुत करेंगे माननीय सांसद राकेश सिंह जी।
बोलिए भारत माता की, भारत माता की। राजा shankar shah raghunath shah अमर रहे, राजा shankar shah raghunath shah अमर रहे। वीरांगना रानी दुर्गावती की। आज के इस अत्यंत गरिमामय कार्यक्रम में, जिस कार्यक्रम में देश के
सर, मुख्यमंत्री जी होम मिनिस्टर का स्वागत करेंगे।
तो स्वागत भाषण क्यों करा दिया फिर? देश के माननीय गृह मंत्री और एक अपराजेय योद्धा, देश के वीर बलिदानी जननायकों के प्रति अपार श्रद्धा रखने वाले भारत की संस्कृति को संरक्षण देने वाले पूर्व भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, वर्तमान गृह मंत्री, सहकारिता मंत्री माननीय अमित शाह जी हमारे बीच में हैं। तालियों की गड़गड़ाहट के साथ उनका अभिनंदन हम करें, उनका स्वागत हम करें। madhya pradesh के यशस्वी मुख्यमंत्री जो पूरी संवेदनशीलता के साथ राज्य के हर वर्ग के लोगों की चिंता करते हैं, ऐसे मुख्यमंत्री माननीय shivraj singh chouhan जी भी मंच पर हैं। मैं चाहूंगा तालियों के साथ उनका भी अभिनंदन और स्वागत हम करें। केंद्रीय राज्य मंत्री द्वय माननीय फग्गन सिंह कुलस्ते जी, माननीय प्रहलाद सिंह पटेल जी, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और खजुराहो से सांसद माननीय विष्णुदत्त शर्मा जी, मंचासीन नरोत्तम जी, हमारे madhya pradesh शासन में कैबिनेट मंत्री माननीय श्री विजय शाह जी, माननीय बिसाहू लाल सिंह जी, माननीय सुश्री मीना सिंह जी, माननीय अरविंद भदौरिया जी और जबलपुर के प्रभारी मंत्री माननीय गोपाल भार्गव जी, राष्ट्रीय सचिव भारतीय जनता पार्टी श्री ओम प्रकाश धुर्वे जी, माननीय सांसद श्रीमती संपतिया जी, श्रीमती हिमाद्री जी, विधायक माननीय नंदिनी जी, श्री देवी सिंह सैयाम जी, श्री कल सिंह भामर जी, मंचासीन सभी सम्मानी जन और सामने बैठे हुए हमारे सभी भाइयों और बहनों, हृदय की गहराइयों से आज के इस पवित्र दिन आप सबका अभिनंदन करता हूं, आप सबका स्वागत करता हूं। आज अत्यंत महत्वपूर्ण दिन है। देश के इतिहास के पन्नों में राजा shankar shah और राजा raghunath shah जी का नाम स्वर्ण अक्षरों, अक्षरों से लिखा हुआ है। एक ऐसे बलिदानी जिनकी मिसाल देश में मिलती नहीं, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की पहली क्रांति में राजा होने के बाद क्रांति का बिगुल फूका और जब अंग्रेजों ने उन्हें गिरफ्तार करके फांसी की सजा दी तो ये वो योद्धा थे जिन्होंने कहा कि फांसी की सजा हमें क्या देते हो, अगर तुम में साहस है तो तोप के मुंह में बांधकर हमें उड़ा दो। और अंग्रेजों ने वही कृत्य किया, तोप के मुंह में बांधकर उनको यही मालगोदाम चौक के पास में उड़ाया।
उनकी शहादत व्यर्थ नहीं गई। देश आजाद हुआ, लेकिन आज हम गर्व से कहते हैं कि जब उन्हें तोप के मुंह में बांधकर उड़ाया गया तो उनका लहू जहां जहां भी इस पवित्र मिट्टी में मिला, वहां वहां से क्रांतिकारी पैदा हुए, देशभक्त पैदा हुए, जिन्होंने आजादी का बिगुल बजाकर अंग्रेजों को देश से भगाने का काम किया। ये वीरांगना रानी दुर्गावती के वंशज थे, जिन्होंने कभी पीछे पलटकर नहीं देखा, जिन्होंने हार नहीं मानी, जिन्होंने माफी नहीं मांगी। और वीरांगना रानी दुर्गावती जी का ये वंश, हम जानते हैं कि जबलपुर में अगर आज पानी हमको मिलता है तो केवल इसीलिए कि वीरांगना रानी दुर्गावती और उनके वंश के द्वारा जो जल व्यवस्थापन किया गया था, उसकी मिसाल देश में दूसरी कहीं और देखने को नहीं मिलती। आज shankar shah raghunath shah जी हमारे बीच में नहीं है, अपनी गाथा छोड़कर गए हैं। अनेकों आरोप प्रत्यारोप पहले की सरकारें congress लगाती रही हैं, लेकिन मुझे ये कहते हुए गर्व है भाई और बहनों कि राजा shankar shah raghunath shah को श्रद्धांजलि देने के लिए यह पहली बार है कि देश के गृह मंत्री स्वयं उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए यहां पर पधारे हैं। ये इसके पहले कभी नहीं हुआ। और आज जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार, देश के गृह मंत्री, madhya pradesh के यशस्वी मुख्यमंत्री जब ये सब श्रद्धांजलि दे रहे हैं तो तरह-तरह की बातें हो रही हैं। लेकिन मैं इतना जानता हूं कि राजा shankar shah और raghunath shah का बलिदान अजर अमर था, लेकिन महाकौशल की सीमा के बाहर कभी उसे निकलने नहीं दिया गया। और आज जब हमारे नेता देश के गृह मंत्री आए हैं इस बलिदान के इस कार्यक्रम में श्रद्धांजलि देने के लिए, तो मैं विश्वास से कहता हूं राजा shankar shah और raghunath shah की ये बलिदान गाथा पूरे देश में गूंजेगी, पूरा देश उनको जानेगा। और आज इस कार्यक्रम के अवसर पर हमारे माननीय नेतागण यहां पर हैं, उन्हें हम सब सुनेंगे। तो मैं अपनी ओर से श्रद्धांजलि देते हुए देश के गृह मंत्री के प्रति आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने आकर हम सबका गौरव बढ़ाया है और इस बात के लिए हमें प्रेरित किया है कि राजा shankar shah और raghunath shah की ये बलिदान की गाथा घर घर तक पहुंचाने का हम काम करें, ताकि देश में अनेकों देशभक्त पैदा हों जो ये माने कि देश सबसे ऊपर है, देश के लिए प्राणों का बलिदान भी बहुत छोटी बात होती है। और इसी के साथ मैं अपनी बात यहां पर समाप्त करते हुए आप सबका अभिनंदन करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।